दोस्तों नमस्कार। समी असलम, हमाद आजम, सैफ बदर, मोहम्मद मोहसिन, ये कुछ ऐसे नाम हैं जो अमेरिका में जाकर उन्होंने अपने करियर को तलाशा और अब इस फहरिस्त में एक और नाम जुड़ गया है और वो है Fawad Alam. जी हाँ, अक्टूबर में सैंतीस साल के हो जाएंगे Fawad Alam और अब cricket उनका कुछ बचा नहीं है क्योंकि इस साल आ, इस साल तो खैर टेस्ट मैच नहीं खेले, लेकिन जो उनके पिछली छह पारियां अगर आप देखें तो 24 रन उनका सर्वाधिक स्कोर है। और वैसे भी अब बहुत ज़्यादा कंपटीशन हो गया है पाकिस्तान cricket में और ख़ासकर सऊद शकील और आगा सलमान के जमने के बाद और ख़ासकर जो मध्यक्रम है बहुत स्ट्रांग हुआ है। ऐसी स्थिति में आ, कोई जगह नहीं बनती टीम में, तो मेरे ख्याल से सही फैसला है ये Fawad Alam का। और अब ये minor league T20 cricket खेलेंगे यूएसए में जाकर Chicago kingsmen की तरफ से, और उसके बाद इनके पास अवसर रहेगा Major League Cricket खेलने का भी। तो इस तरह से अब इन्होंने अपना करियर वहां तराशा है और ये वो ऐसा क्रिकेटर है जिसने 11 साल के बाद वापसी की अंतर्राष्ट्रीय cricket में और टेस्ट cricket में जो वापसी की इन्होंने, और कुल मिलाकर वापसी के बाद चार सेंचुरी भी बनाई न्यूजीलैंड, साउथ अफ्रीका, जिम्बाब्वे और वेस्ट इंडीज के खिलाफ। और इससे पहले इन्होंने श्रीलंका के खिलाफ डेब्यू टेस्ट में ही सेंचुरी बनाई थी। 2007 में व्हाइट बॉल cricket से शुरुआत की थी अपने करियर की और 2009 में इन्होंने जो है रेड बॉल cricket में यानी टेस्ट cricket में अपने करियर की शुरुआत की और उसके बाद लंबा इंतजार करना पड़ा इनको जो है वापसी करने के लिए। 11 साल बाद इन्होंने वापसी की। जयदेव उनादकट का केस भी कुछ कुछ ऐसा ही है, उन्होंने तकरीबन 12 साल के बाद वापसी की। और वसीम जाफर के साथ भी एक इनकी सिमिलरिटी है क्योंकि वसीम जाफर डोमेस्टिक cricket के बादशाह रहे भारत में और वहीं पाकिस्तान में Fawad Alam जो है वो डोमेस्टिक cricket के बादशाह रहे। खूब इन्होंने रन बनाए और ये सिंध के हैं, सिंध से खेलते हैं और कराची में जन्मे हैं और इन्होंने जो है चौंसठ कुल मिलाकर जो इनकी जो पारियां रही हैं डोमेस्टिक cricket की वो बहुत ही यादगार रही हैं और उससे बहुत कुछ यंगस्टर्स सीख सकते हैं। इनका अनऑर्थोडॉक्स स्टांस जो है वो बिल्कुल डिफरेंट था और उनकी तकनीक काफ़ी तो अलग थी और इन्हीं तकनीक के बदौलत इन्होंने कुल मिलाकर पांच टेस्ट सेंचुरी अपने करियर में बनाई और एक वनडे सेंचुरी भी है इनकी कोलंबो में श्रीलंका के खिलाफ। तो अब सऊद शकील और आगा सलमान और सरफराज अहमद जैसे खिलाड़ी जम चुके हैं खासकर मध्य क्रम में। और सऊद शकील अभी 28 साल के ही हैं और अक्टूबर सितंबर में 28 साल के हो जाएंगे और उनतीस साल के हैं आगा सलमान। तो ऐसी स्थिति में अब इनके लिए पाकिस्तान टीम में जगह बनती दिख नहीं रही थी। मेरे ख्याल से सही फैसला है और हम शुभकामनाएं देते हैं इस खिलाड़ी को कि minor league T20 cricket में Chicago kingsmen की तरफ से खूब रन बनाएं और जिस जो उनके अंदर हुनर है उसको वहां पर दिखाएं, क्योंकि अब पाकिस्तान टीम में उनकी जगह अब नहीं बनती। आप क्या सोचते हैं? अपनी राय इस बारे में कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें कि ये फैसला उनका सही है या गलत है। और फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।